नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि जो आपके जो कॉमन प्रॉब्लम होती है, आपके जो स्विच बोर्ड होता है उसके अंदर जो कॉमन प्रॉब्लम होती है, यानी कि स्विच बंद करने के बाद भी करंट आना, स्विच बंद फिर भी जो एलईडी बल्ब है वो जलते रहते हैं, थोड़े थोड़े जलते रहते हैं। तो दोस्तों आपको सभी की अलग अलग वीडियो देखनी पड़ती है, क्योंकि दोस्तों जो लाइट होती है वो सभी के घर के अंदर होती है, डेली यूज में आने वाली वस्तु है। तो दोस्तों आपको जो ये जो प्रॉब्लम है वो कॉमन प्रॉब्लम होती है और इलेक्ट्रिशियन हो तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट पूरा देखिएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने सात प्रॉब्लम लिखी हुई है और इन सात प्रॉब्लम का जो समाधान है यानी कि जड़ है वो एक ही है। एक जगह आप सही करोगे दोस्तों इनमें से कोई भी आपके एक प्रॉब्लम होगी वो सही हो जाएगी। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट पूरा देखिए। दोस्तों यहाँ पर जो पहली प्रॉब्लम है वो है स्विच बंद फिर भी करंट आना है। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा जो स्विच बंद कर देते, कोई भी आपके जैसे कि बल्ब हो गया, ट्यूबलाइट हो गई, पंखे हो गए, कुछ भी हो गया, वहां पर स्विच बंद करते हैं फिर भी जो करंट है वो आगे चालू ही रहता है और आप वहां पर हाथ लगाते हैं तो आपको जो करंट लगता है। तो दोस्तों वो भी एक प्रॉब्लम ही होती है। दूसरी जो प्रॉब्लम है वो है स्विच बंद फिर भी एलईडी बल्ब जलना। दोस्तों आपने देखा होगा कि जो एलईडी बल्ब होते हैं जो हमको दिन के समय में तो नहीं दिखते स्विच बंद करने के बाद भी, लेकिन रात के समय में दोस्तों आपको थोड़ा थोड़ा जलता हुआ दिखेगा। जैसे स्विच इसका बंद करेंगे फिर भी थोड़ा जलता हुआ दिखेगा। तो दोस्तों वो भी प्रॉब्लम होती है कि स्विच बंद करने के बाद भी जो बल्ब है वो क्यों जलते हैं। तीसरी जो प्रॉब्लम है वो है स्विच बंद फिर भी पंखा चलना। दोस्तों कभी कभी पंखे होते हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं, शॉर्ट यानी कि इसकी वाइंडिंग होती है वो शॉर्ट हो जाती है और उसका स्विच बंद करते हैं फिर भी वह धीरे धीरे चलते हैं और कभी भी फास्ट भी चलते हैं। तो दोस्तों उसके अंदर भी फेस उसका चालू रहता है, यानी कि करंट चालू रहता है और जो न्यूट्रल होता है वो न्यूट्रल छत से मिल जाता है, उसको अर्थिंग मिल जाता है, तो उसकी वजह से फेस डायरेक्ट मिल गया और अर्थिंग छत से मिल गया। क्योंकि दोस्तों जो पंखा शॉर्ट होता है और जो रबड़ क्लैम्प लगाना है यानी कि पंखा जो लटकता है वो रबड़ क्लैम्प के ऊपर ही लटकता है। यदि उसके अंदर रबड़ है तो तो कोई बात नहीं, यदि रबड़ नहीं है तो जो अर्थिंग है वो सीधा उसको मिल जाएगा। जो फेस है वो तो डायरेक्ट स्विच बंद करने के बाद भी मिल गया और जो न्यूट्रल है वो अर्थिंग के थ्रू छत से मिल गया, तो जो पंखा है जो शॉर्ट होगा तो वो चलेगा। तो ये भी प्रॉब्लम हो गई। जो न्यूट्रल वायर में फेस आना है, दोस्तों आपने कलर कोड से हिसाब से वायरिंग करते हैं, जैसे कि लाल हो गया वो फेस वायर होता है, ब्लैक हो गया वो न्यूट्रल वायर होता है, जो ग्रीन हो गया वो अर्थिंग वायर होता है और जो ब्लू वायर होता है वो इन्वर्टर का वायर होता है। तो दोस्तों उसके अंदर कभी कभी जो काला वायर है यानी कि न्यूट्रल का वायर हमने खींचा है उसके अंदर फेस बताने लगता है और जो लाल वायर है, रेड वायर है, उसके अंदर न्यूट्रल आता है। तो दोस्तों ये भी प्रॉब्लम होती है, तो वो कैसे सही करेंगे। और दोस्तों जो पांचवी प्रॉब्लम होती है वो है कि स्विच बंद फिर भी पंखे में करंट आना। दोस्तों आपने देखा होगा कि जो सीलिंग फैन होता है, इस तरह के जो सीलिंग फैन होते हैं इसके जो स्लॉट होते हैं, यहाँ पर तीन स्लॉट दिए हुए हैं। तो दोस्तों आप स्विच बंद करेंगे फिर भी इन यहाँ पर टेस्टर से आप चेक करेंगे, इस तरह से दोस्तों टेस्टर से चेक करेंगे तो आपको जो टेस्टर जलता हुआ दिखेगा। तो दोस्तों स्विच बंद करने के बाद उसका जो टेस्टर है वो जलना नहीं चाहिए, यानी कि करंट कट जाना चाहिए, फिर भी जो करंट है वो चालू रहता है। और ऐसे में जब हम पंखा कोई क्या हाथ से लगाने लगते हैं, मिस्त्री को नहीं बुलाते हैं और उसको करंट लग जाता है। तो दोस्तों ऐसे में जो स्विच बंद करने के बाद भी करंट आता है वो भी इनकी जो कॉमन प्रॉब्लम होती है उसी से आता है। अब दोस्तों जो छठी प्रॉब्लम है वो है कि स्विच बंद फिर भी सॉकेट में करंट आना। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि जो आपके घर के अंदर जो स्विच बोर्ड लगा हुआ होता है उसका जो सॉकेट होता है, किसी भी बोर्ड के अंदर सभी के अंदर सॉकेट लगाए जाते हैं, तो दोस्तों सॉकेट का स्विच हम बंद कर देते हैं फिर भी जो उसके अंदर करंट चालू ही रहता है। हमारे पास यहाँ पर ये चक्री वाला बोर्ड है, एक्सटेंशन बोर्ड है। तो दोस्तों इसका अभी स्विच बंद है, अब इसको चालू करेंगे। देखिए चालू कर दिया तो यहाँ पर जो इंडिकेटर है वो जल रहा है। अब आपको मालूम होगा कि जो लाइट आ रही है तो जो टेस्टर है वो तो जलने वाला ही है, यहाँ पर टेस्टर जल रहा है। देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा। अब दोस्तों इसका स्विच हम बंद करेंगे, ये बंद कर दिया तो आप सोच रहे होंगे कि इसके अंदर करंट चला गया, लेकिन दोस्तों इसके अंदर करंट है वो अभी भी आ रहा है। देखिए दोस्तों ये जो टेस्टर है वो जलता हुआ दिख रहा होगा आपको अच्छी तरह से। तो दोस्तों ऐसे में कोई भी क्या करता है कि खुले वायर यदि डाल देता है या फिर इसके ऊपर आगे कोई उपकरण है और वो शॉर्ट है, तो दोस्तों स्विच बंद करने के बाद भी जो करंट है वो चालू ही रहेगा और करंट लग सकता है। तो इसकी भी ये कॉमन प्रॉब्लम ही होती है। अब दोस्तों जो सातवां प्रॉब्लम है वो भी दोस्तों बरसात के मौसम में ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, वो है दीवारों पे करंट आना। अब दोस्तों दीवारों पे current kyu aata hai? तो दीवारों पे करंट आने का जो मेन प्रॉब्लम होता है वो पंखे से ही होता है। यदि कोई पंखा शॉर्ट है, अब दोस्तों पंखे क्या होता है कि कोई इसके अंदर जो रबड़ क्लैंप होता है, मैंने अभी आगे बताया कि जो रबड़ क्लैंप है वो यदि लगा हुआ है तो तो कोई बात नहीं। यदि क्लैंप दोस्तों रबड़ और क्लैंप दोनों साथ में ही होता है और इसके अंदर यदि रबड़ ही नहीं है, सिर्फ क्लैंप है लोहे का, तो दोस्तों उसका जो करंट सीधा छत के अंदर चला जाएगा और बरसात के समय में पूरी दीवार भीग जाती है पानी से। तो दोस्तों वो करंट सीधा ही छत से होते हुए सीधा दीवार के अंदर जाएगा और सभी जगह करंट आने लगेगा। और स्विच बंद करने के बाद भी कभी-कभी तो दोस्तों पंखे भी चलते रहते हैं और पंखा शॉर्ट है तो वो आने वाला ही है। और दीवारों पे करंट आने के बहुत सारे प्रॉब्लम भी होते हैं। कोई भी क्या है वायर बोर्ड के अंदर खुले हो जाते हैं और टच हो जाते हैं दीवार के, फिर भी दोस्तों दीवारों के अंदर करंट आता है। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर इस तरह का बोर्ड बताया, लेकिन आपके कोई भी आपके घर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फिटिंग होती है उसके अंदर कोई भी सॉकेट होता है तो उसके अंदर भी स्विच बंद करने के बाद करंट आता होगा। आप चेक कीजिए कि आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। कभी कभी दोस्तों दोनों सॉकेट के अंदर फेस आना है, यानी कि स्विच बंद कर दिया तो एक के अंदर तो बंद हो जाएगा लेकिन एक के अंदर आएगा, और स्विच चालू करते ही दोनों के अंदर आने लगेगा और ऐसे में सभी लाइट और उपकरण भी चलेंगे। तो ऐसे भी दोस्तों इस बारे में भी मैंने स्पेशल वीडियो बनाई हुई है, वो भी जरूर देखिएगा। और यहाँ पर जितनी प्रॉब्लम बताई है मैंने, स्विच बंद फिर भी करंट आना, इसका भी दोस्तों वीडियो स्पेशल बनाया हुआ है। स्विच बंद एलईडी बल्ब जलना, इसका भी बनाया हुआ है। यानी कि सभी का दोस्तों मैंने वीडियो स्पेशल बनाया हुआ है, लेकिन इस वीडियो के अंदर सभी का समाधान है। आपको अलग अलग वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक वीडियो के अंदर आपको सभी का समाधान मिल जाएगा। अब दोस्तों इसका जो समाधान है, जो इसकी जड़ है, वो आपको मैं बता देता हूँ। करने से पहले दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। अब दोस्तों आपको करना क्या है कि आपके घर के अंदर इस तरह की एमसीबी लगी हुई होगी। इस तरह की यदि एमसीबी नहीं है दोस्तों तो जो मेन स्विच आता है इंडिकेटर वाला, जहां पर ये जो ऑन ऑफ का स्विच तो लगा हुआ है दोस्तों, एमसीबी के अंदर क्या है कि ऊपर तो चालू होती है और नीचे बंद होती है, लेकिन जो इंडिकेटर वाला मेन स्विच है वो नीचे चालू होता है और ऊपर बंद होता है। तो ऐसे में दोस्तों कोई कंफ्यूज हो जाता है। लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है कि कोई भी लगा हुआ, वो लगा हुआ है या फिर ये लगी हुई है, सिस्टम दोनों के एक समान ही होता है। ये ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाती है और वो जल हो जाता है, खराब हो जाता है। अब दोस्तों क्या है कि जो आपके इस तरह के वायर डाले हुए हैं, नीचे से इनपुट और ऊपर से आउटपुट किए हुए हैं, तो दोस्तों नीचे तो आपको कोई नहीं करना है, चालू लाइन होती है तो आपको हाथ भी नहीं लगाना है। अब दोस्तों आपको इसको बंद कीजिए तो सप्लाई आगे बंद हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर इस तरह से वायर डाले हुए, यहाँ पर इस तरह से वायर डाले हुए तो आपको इस तरह से घुमा देने के, इधर का इधर डालना है, इधर का इधर डालना है। तो जो सप्लाई आगे जा रही है यानी कि न्यूट्रल के अंदर फेज जा रहा है तो सीधा फेस के अंदर फेस आएगा और न्यूट्रल के अंदर न्यूट्रल चला जाएगा, तो वो सभी तरह की प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगी। दोस्तों कभी-कभी अर्थींग के अंदर भी फेस आने लगता है तो उसके अंदर भी दोस्तों यदि उल्टा हो रहा है, स्विच बंद करने के बाद current आ रहा है और अर्थींग के अंदर भी फेस बता रहा है, तो आपको इस तरह से ही करना है, इधर से वायर इधर घुमा दीजिए तो उसका भी प्रॉब्लम लगभग सही हो जाएगा। दोस्तों कोई क्या करता है कि ऐसी प्रॉब्लम है तो दोस्तों हमारे जो कमेंट बॉक्स है वहां पर कमेंट करते लोग कि हमारे घर के अंदर इन्वर्टर की फिटिंग की हुई है, यानी कि लाइट की तो जो मीटर से सप्लाई आती है वो तो है ही, लेकिन इन्वर्टर का भी कनेक्शन किया हुआ है, इन्वर्टर भी लगाया हुआ है। तो दोस्तों ऐसे में हम इधर से इधर घुमाएंगे तो कुछ गड़बड़ तो नहीं होगा। तो दोस्तों इसमें आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं होगा। इधर यदि उल्टा है तो वो इन्वर्टर के अंदर भी दोस्तों न्यूट्रल ही बताएगा। यदि फेस की जगह फेस नहीं बता रहा है तो जो इन्वर्टर का फेस है उसके अंदर भी न्यूट्रल ही बताएगा और जो न्यूट्रल है उसके अंदर सिर्फ एक फेस बताएगा। तो दोस्तों ऐसे करेंगे तो जो फेस है उसके अंदर फेस बताएगा और जो इन्वर्टर का फेस आ रहा है उसके अंदर भी फेस बताएगा, यानी कि दो फेज हो जाएंगे और एक न्यूट्रल हो जाएगा। तो ऐसे उल्टा हो रहा है तो आपको घुमा देने का इधर से, इन्वर्टर के ऊपर कुछ नहीं करना है, यहाँ से घुमा देंगे तो आपके जो प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगी। और भी दोस्तों हमारे चैनल पर आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिल जाएंगे कि जो मीटर के अंदर लाइट है और घर के अंदर नहीं है, दोनों साईड फेस आ रहा है तो कहाँ पर प्रॉब्लम होगा, दीवारों पे current आ रहा है तो कहाँ पर प्रॉब्लम होगा, कहाँ पर खोजेंगे तभी आपको मिलेगा। ऐसे बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। और दोस्तों ऐंगल ग्राइंडर को कैसे रिपेयर किया जाता है, उसके अंदर बेरिंग कैसे बदले जाते हैं, उन पे भी वीडियो मैंने बहुत सारी बनाई हुई है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। दोस्तों हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिए दोस्तों, क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।